गुड मॉनिंग बच्चो गुड आफ्टनून या गुड इवनिंग जब भी आप देख रहे हो आज अपने बड़ाई इंट्रेस्टिंग सा टोपिक लिया है केमिस्ट्री का एटम ठीक है जो पूरी की पूरी केमिस्ट्री है विटा मतलब जो चाहे आप क्लास 9 से लेओ क्ल एक बार एटम को लेकर क्लियर होना बहुत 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 ज़्यादा नेसेसरी है आप चाहे किसी भी क्लास में हो हाना तो आज अपन इसी टोपिक को बड़े डीटेल में बात करने वाले सुरुआत से सुरू करेंगे एक्जेक्ली की पूरा रस्ता तेय करेंगे आज अपन कहते हैं क्या है एम उसपे कैसे पुछे अच्छा सबसे पहले हिटम की वारे में कहा क्या जाता है is एक बेसिक तो बात करें तो एक एक तरीके से बेटा एटम कहा जाता है कि बिल्डिंग ब्लोक ओफ मैटर है जैसे कि अभी हाले फिलाल मैंने हाथ में चोक पकड़ रखा है ये भी एटम से बना हुआ है जिस स्क्रीन पे आप ये वीडियो देख रहे हो वो भी एटम से बनी हुई है जिस आख की हेल्ट से जो अचाइब है से बना है मिलके बना आटम से तो एक दिखता क्यूंग है तो पहले तो भाद समझो बच्चो जो गणा डप वह चोटा किता है अच्छा क्याम करते हैं कमपेरिजिन में रखें तो अगर अपना बाल एक बाल है तो बाल दिए मोटा है बहुत कम होती है अगर उ कि अगर अपन 5 lakh pieces कर दें यूँ उपर से काट के करीब करीब 5 lakh टुकडे 5 lakh किसे कहते हैं सोच के देखो एक बाल के 10 बार टुकडे करने के बाद तो दिखता तक नहीं है उसके 5 lakh टुकडे अपन करेंगे ना तब जाके वो atom की size के बराबर सा चोड़ा होता है अब idea लगा सकते बहुत advanced microscopes हैं उनकी help से भी अपने को वैसे नहीं दिखता है atom जैसे अपन zoom करके cell वगरा देख लेते हैं कि cells कैसे हैं, mitrocontria कैसा है वो सब अपने को clear दिख जाता है लेकिन अपने को atom फिर भी नहीं दिखता atom के लिए तो अपन कुछ advanced techniques का इस्तमाल करते हैं बस उसकी image बना लेते हैं ठीक है कि कैसा होगा exactly अपने लिए देख पाना उसे possible नहीं है ठीक है अच्छा अब एक काम करते हैं तो एक चोटा सा सवाल मतलब दिमाग में आ रहा होगा कि सर जब अपन atom को देख ही नहीं सकते तो अपन कैसा कह सकते हैं कि सब कुछ atom से मिलके बना हुए हाला ब अपने पास टोटल बेटा 118 atoms हैं तिल डेट अपने पास में केवल 118 atoms ही मिले हैं उनहीं से मिलकर करीब करीब यू मान के चलो जितनी भी चीज़ अपने को दिख रही हैं आज के टाइम पर या यह पूरी प्रित्वी ही सूरज हुआ चंद्रमा हुआ अपना समंदर वगर म अपने को कैसे पता या सर आपको कैसे पता ठीक है मैं को कैसे सवाल है समझाओ बता और इसलिए हैं आपर तो देखो बेटा एकदम शुरू से शुरू करते हैं 400 BC 400 BC माने यू मान के चलो ज़्यादध डिटेल वा जाएंगे निया आज से तकरीबन 2400 to 2500 years पीछे है मतलब 2500 साल पहले सबसे पहले जो अपने महारिशी कनत और ये डेमोक्रिटस ये दोनों के दोनों ancient philosophers ते ये अपने भारत से थे अपने इंडिया से थे और ये जो डेमोक्रिटस थे ये ग्रीक से थे ठीक है ग्रीक philosopher थे बेटाई इन्होंने क्या किया सबसे प तुकड़े के फिर दो टुकड़े करें, फिर जो चोटा वाला टुकड़ा है, उसके फिर दो टुकड़े करें, फिर उस टुकड़े के टुकड़े यूँ करते जाए, करते जाए, करते जाए, तो लास्ट में, ऐसा निये कि हमेशाते के टुकड़े होते रहेंगे, लास्ट म नाम दिया ता मारिषी करन ने अनु यह प्रमानु परम अनु इसके बाद में जो इन्हों ने क्या कह था कि अगर अपन कोई सेव लें या कोई भी ऐक चीज लें उसे Caatna चालो करें उसे काड़ते जाएं काड़ते जाएं अच्छा उसपकंड जोटा में चाहिए उसको पिर काड़ दो तो तो ऊर चोटा टुकड़ा बचेगा कि उसको फर्दर काटना पॉसिबल नहीं होगा ऐसा कहा डेमोक्रिटर्स ने कुल मिला के इन दोनों का आपस में देखो कोई कॉंटेक्ट नहीं था हना यह बहुत दूर दूर थे दोनों लेकिन दूनों ने करीब करीब सेम बात कई अब जो महारे सिकनत थे इनको ज़्यादा टेंचिन नहीं थी कि अपने को दुनिया का समझाना है यह यह वो करना है इन्होंने अपना काम किया लिखा और इसी गरंत मे रख दिया ठीक है लेकिन वहीं पे जो डेमोक्रिटस था इसने क्या किया जाके वो चीज़ लोगों को समझाना चाहिए तो लोगों ने हो completely reject कर दिया सबूत क्या आपके पास ऐसा किस बेसेश पर आप कह सकते हो तो डेमोक्रिटस की तेयोरी उस टाइम reject कर दी गए अच्छा डेमोक्रिटस ने जो उस इसको नाम दिया वो नाम दिया एटोमोस हो सोरी एटोमोस यह जो एटोमोस होता है यह ग्रीक वर्ड है इसका मतलब होता है बेटा चोटा कमरा एका ना little room के लिए अपन एटोमोस इसी नाम को further modify करके atom नाम दिया गया यह नाम तो यहां से आया ठी इनको completely क्या कर दिया गया reject कर दिया गया नई हम तो नहीं मानते आपकी बात साबित करो अब क्या हुआ इसके बाद में अपने पास में एक alchemist alchemist माने जो गुंता रहता ना वो थे एक जाबिर इबन हयान इन्होंने क्या किया इन्होंने देखा कि जो समुंदर के अंदर ज पीचे क्या बचता केवल और केवल नमक तो यह चीज इन्होंने नोटिस करी और फिर यह क्या अब थोड़ा सोचा इसी फील्ड को थोड़ा सा एडवांस करने के लिए जो एक्स्ट्रेक्शन की फील्ड थी कि मतलब एक चीज को उबाल के या गला के सड़ा के कोई दूसरी जीजु से निकालना उससे अपन एक्स्ट्रेक्शन कहते हैं या भार निकालने को कहते हैं एक्स्रेक्शन तो उन्होंने इसी चीज़ के अंदर एडवांस्मेंट करनी की सोची तो इन्होंने क्या देखा कि जो सड़ता हुआ फल होता है ठीक है जो फर्मन्टिंग या फिर अपन जो बोलते हैं लोकल लेंग्वेज में दारू अच्छा एक चीज़ आपने नोटिस किये इवन आज भी कई राजस्तान में कई ऐसी फैमिलीज हैं या जो कई ऐसे ट्राइब्स हैं वो आज भी क्या करते हैं जो फ्रूट्स होते हैं उनको सडाके उनसे जो एलकोहल है या जो दारू अपन कहते हैं देसी दारू वो बनाते हैं तो वो क्या करते हैं बिटा कि उस फ्रूट को सडाके जो सेपरेट करते हैं उसके अंदर क्या कर लेते हैं alcohol को separate कर लेते हैं distillation के through alcohol alcohol को side में ले ले लेते हैं उसमें तोड़ा पूत पानी भी आता है लेकिना alcohol आ जाता है तो वो भी एक तरीके से जो ये अपने पास में extraction है इसी के process को इस्तमाल करते हैं जो की दिया गयता अपने पास में जाबिर इबन हयान के दुआरा ठीक है तो कुल मिलाके ऐसे हो देशी दारों बनाते हैं अच्छा फल फ्रूट मीठे भी होते हैं तो अगर तुम्हारी इच्छा हो तो उनके अंदर से जो शुगर है जो मीठास है जो चीनी है फ्रूट के अंदर उससे भी बाहर निकाला जा सकता है उसके अलावा जो पल्प है वो बच जाता है अच्छा खुश्बू भी आती है वो जो सेंट है उससे भी अलग से बाहर निकाला जा सकता है और भी बहुत से चीज़ें होती है जो उन्होंने क्या किया एक fermenting fruit से निकाल के दिखाई लोगों को तो वहाँ पर ये चीज पता चलिए कि बहुत जो एक अपने पास में फल है वो सिर्फ और जिर्फ एक चीज से मिलके नहीं बना हुआ उसके अंदर बहुत से चीज़ है उसके अंदर अलकोहल है उसके अंदर पानी है उसके अंदर ये जो fragrance वाला substance है जो खुश्बू देता है वो भी है उसके अंदर चीनी भी है उसके अंदर पल्क भी है छिलका वो सारा मतलब जो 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 जोगाड़ पाती है वो पूरा उसके अ मोटी मोटी चीज़े आज कल अपन देखते हैं, उनको छोटी चीज़ के अंदर तोड़ के गए, ठीक है, तो यहां तक की चीज़े सिद्ध हो गई, इन्होंने यह साबित कर दिया, कि जो अपने पास में आम है, यह एक चीज़ से मिलके बना हुआ है, कि यहां आम से, उसके आद में, आपना आते हैं, सीदा 1700 AD, 1700 AD मानें, कुल मिला के मान के चलो, आज से हो गया, तक्रीबन, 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 300, 300, 400 साल, पहले की बात, तब एक कपल था हैं, आपे, Mary, Annie, Pols, and Anthony, Lavoisier, नाम थोड़े हजीब है, प्रनिंशेशन में भी गलत हो इनका, तो बेटा ये दोनों थे, इन्होंने क्या किया, कि क्या एक काम करता हैं, थोड़ा सा इसी पर फर्दर काम करता हैं, जो इन्होंने क्या किया कुछ प्यूर सबस्टेंस लिया, जैसे पानी है, पानी को चाहिए तुम उबालो, तो भी हो पानी रहता है, पानी को तुम जमा दो, वो बर अपन प्योर सब्स्टेंस को ऐसे मतलब जो अलग अलग नहीं कर सकते किनी चीज़ों में वो अपने पास में पानी है तो वो पानी ही रहेगा फर्दत तोड़ा जा सकता है कैसे वो आगे देखेंगे लेकिन यह सिंपल चेंज नहीं रहेगा या कि अपन घर बैटे बैटे कर स अच्छा अब एक चीज़ समझ में आई कि सिंपली जैसे उन्होंने क्या किया था सिंपली उबाला था जमाया था या गरम करको राके जो फर्मेंटिंग फूर्ट था उन्से इतनी सारी चीज़े निकाल ली थी लेकिन अपने पास में जो अब ये कपल था जो इनका नाम है एक बार देख सकते हो तुम इन्होंने क्या दिया इन्होंने ये कर nozzle कि अपने पास कोई फिजिकल चेंज उनके साथ में कोई सेड़ चाड नहीं किया गयागिया गरम थंडा गरम ऍनी ही किया गया chemical reaction यहाँ पे chemical reaction जो है बेटा यह एक highlight होने वाली चीज़ है यहाँ पे कि इन्होंने क्या का कि अपने पास कोई pure substance है इसे अपन chemical reaction की help से further तोड़ सकते हैं तो अब यह chemical reaction क्या होता है pure substance तो अपने कोई समझ में आए कि पानी हो पानी ही है chemical reaction बेटा कुछ ऐसे चीज़ है कि अपन जो composition है ना जो से पानी है तो पानी को further तोड़ देते हैं लेकिन उसके लिए अपन अलग तरीकों का इस्तमाल करते हैं गरम करने से ऐसा नहीं होता है ना वो अलग-अलग ways होते हैं जैसे अभी यहाँ पे अपन देखें तो simply उनको further तोड़ा जा सकता है मतलब देखेंगे भी थोड़ा से एक बार हलका सा बता दूँगा अभी जैसा है पानी है पानी को simply अगर अगर अपन गरम करते हैं तो water vapor में convert हो जाता है और ठंडा करने पे वापस पानी या जो liquid state में अपने पास पानी होता जो अपन पेनी के लिए काम में लेते हैं उसमें convert हो जाता है लेकिन अगर अपन chemical reaction का इस्तमाल करें तो जो अपने पास में पानी है जो water है इस water को अपन hydrogen gas और oxygen gas oxygen gas अपन सांस लेने के लिए काम में लेते हैं ना और यह hydrogen gas इन gases के अंदर further तोड़ा जा सकता है आपन क्या कर सकते हैं पानी को देखो वैपर के अंदर तो कोई भी convert कर लेगा लेकिन पानी को hydrogen gas और oxygen gas में सबसे पहले इस couple ने convert किया या तोड़ा अब यहां से अपने के एक चीज़ समझ में आई कि further here, हाँ, जो अपने पास में यह जो pure substances हैं, यह भी किसी ना किसी चीज़ से मिलके बने हुए हैं, ठीक है और ऐसी जो substances थे जिन से मिलके यह pure substances बने हुए थे ऐसी चीज़ें, जिन से मिलके pure substances बने थे उन्हें इन्होंने नाम दे दिया elements, क्या नाम दिया, elements इन्होंने फिर बहुत कोशिश की अपना मतलब की पूरे जीवन लगे रहे कि हपन क्या करें, hydrogen gas को तोड़ दे फर्दर, या oxygen gas को तोड़ दे, लेकिन वो इसमें successful ना हो पाए, तो इन्होंने तो कह दे बाई साब, यह ही है fundamental चीज अपने पास में तो इन्होंने क्या कहा, they concluded that these gases must be primary constituents of matter कि यह जो gases है ना, मतब जैसे इस case के अंदर तो अपने पास hydrogen और oxygen थी किसी और चीज के अंदर उन्होंने क्या किया, कुछ और gases बनाई किसी चीज में, और gases, कईयों के अंदर कुछ solid product बना, जो भी फर्दर नहीं तूटा तो इन्होंने क्या कहा, कि अपने पास में, जो यह बच रहे हैं ना, यह residue, अपने पास में जो pure substance को तोड़ने के बाद में, जो residue बन रहे हैं, इनको अपन matter कहते हैं, तो यह primary constituent मतलब की, इन से मिलके ही बनाया है, जो अपने पास सारा matter है, जो की cannot be created or broken down through normal chemical reaction, अच्छा, अभी तक दो को यहाँ पर physical separation हो रहा था, यह कह रहे हैं कि physical separation से अपन इससे आगे नहीं जा सकते हैं, यह pure substances बनेंगे, इसके बाद में इनोंने क्या किया, कहा कि अपन करते है chemical reaction, chemical reaction करके इनोंने क्या कर दिया, पानी को further तोड़ दिया, तो अभी यह कह रहे हैं कि normal chemical reaction से further अपन ना ही तो इनको तोड़ सकते हैं, और ऐसा अपने पास में कोई chemical reaction यह जिसमें कि अपन यह चीजे बना सकें या इन चीजों को मिटा सकें जो अपने पास elements आ रहे हैं आईसा नहीं कर सकते अपन कि अपन कैसे भी कर के किसी chemical reaction में कोई element नया बना दे हाना जैसे अपन मान लो एक ग्राम यह ले रहे हैं एक ग्राम यह ले रहे हैं तो दोनों मिलके दो ग्राम ही बनाएंगे अपने पास तीन ग्राम नहीं होगा कि या अलग से कुछ बन गया हो या इस दो ग्राम को बन तोड़ेंगे तो एक ग्राम वापस यह बनेगा और एक ग्राम वापस से बनेगा, ऐसा कभी वापस नहीं होने वाला, कि अपने पास ये डेड़ ग्राम आगया और ये एक ग्राम आगया, जितने अपने पास में reactants है, जो react कर रहे हैं, जिनको उपन मिला रहे हैं, उतने ही अपने पास तूटने के बाद रहेंगे, तो ये बात इन्हों ने कहीं, तो ये बात इन्हों ने कहीं, कि अपन क्या करते हैं, जैसे पानी है, पानी को अपन ने तोड़ा, और पानी को तोड़ के अपन ने बना दिया hydrogen gas और oxygen gas, ठीक है, अब इन्हें अपन favorable conditions देते हैं, मतलब कुछ ऐसा अपन करें, कि ये दोनों वापस में एक दूसरे मिलने के लिए तैयार हो जाए, कि हम वापस एक दूसरे से मिलने को तैयार है, मतलब temperature के साथ छेड़ चाड़ करें, जो इनका pressure है, इनके ओपर कितना दबाव डाल रखा अपने, कितना दबा रखा इनको, उन चीजों के अंदर बदलाव किया जाए, तो ये दोनों मिलके वापस पानी बना रहे थे, लेकिन ये मान के चलो, अगर अपने एक लिटर पानी लिया, एक लिटर पानी से गैसे बनाई, और इनको कहीं नहीं जाने दिया और इन gases से वापस अगर अगर अपन पानी बनाते हैं पूरा-पूरा तो अपने पास फिर से एक लिटर पानी बन रहा था तो इन्होंने एक चीज यह ना कि cannot be created, not destroyed वो चीज यहीं से बोली इन्होंने कि बाई साब अपने पानी को तोड़ा पानी को तोड़ने को अपने को वाज हाई और Oxygen Gass ही अब इन हाईडोजन Gass और Oxygen Gass को जाभ वापस मिला दिया तो उतना ही पानी वापस आगि अपने पास में तो यह चीज इन्होंने कई बार करके देखी लेकिन एक बोर्ट पे हो नहीं पाया तो करेंगे उसे भी कवर अपन नेक्स स्लाइड में हाँ बचो आगे देखते हैं अब जो मैरी एनी पोल्स एन एंटोनियो लवरी जो इनके हजबेंड थे जो भी नाम था उन्होंने जैसे ही एलिमेंट के बारे में बताया कि इलिमेंट नामा की कोई चीज होती है जो मतलब जिन से मिलके ही सारी चीजे बन्ती है तो उसके बाद में आलग अलग अलग elements को खोजने की होड़ बच गई चारो तरफ की भाई elements कौन-कौन से होते हैं क्या क्या होते हैं जड़ा एक बार सारे निकाले अपन है ना सभी elements को खोजने के लिए जो दुनिया भर के अंदर मतलब एक मुहीम चल गई एक पूरा का पूरा ग्रूप एक बहुत अच्छे कास से जो scientist लोग थे बहुत सारे वो इसी काम में लग गए कि अपने एक बार कम से कम जितने अपने पास elements से सब को identify तो करें ठीक है अब उन्होंने क्या किया बतलब तब से लेकि आस्तिक elements 118 elements atoms वो समझेंगे exactly element और atom के बीच में relation क्या है तो उसके बाद में ध्यान दिनर लाइक चीज़ क्या थी कि periodic table के बारे में शाइद आपने नाम सुना हो या ना भी सुना हो तो आने वाले chapters में अपन देख लेंगे periodic table क्या है यह group है अपने क्या किया जो एक तप यह नहीं चे जन्रेट हुआ था कहीं ना कहीं इन दोनों husband wife का इसमें बहुत बड़ा contribution था after knowing about elements search of elements started and periodic table come into action ठीक है अचा अब एक सोचनला एक बात यह है कि अपने पास में जो elements थे हो कैसे कैसे होते हैं के वल सॉलिड होते हैं गैस होते हैं या लिक्विड होते हैं तीन होते हैं तो बेटा देखो जो अपने पास elements है ना यह अपने पास solid में मिल जाएगा liquid मिल जाएगा और gases state में मिल जाएगा इनके मैंने कुछ-कुछ example लिखे हैं जैसे gases के अंदर अपने पास हाइड्रोजन हो गया oxygen हो गया हिलियम नाइट्रोजन यह elements अपने पास में available है गैस्यस में लिक्विड की में बात करो तो लिक्विड के अंदर अपने पास बेटा mercury है ब्रोमीन है यह दोनों के दोनों अपने पास में liquid state में available है liquid समझते हो ना जैसे पानी जैसा हा ना वह liquid अपने पास में और उसके iron हो गया gold हो गया कोईल आता ना carbon pure carbon वो गया अपने पास में यह अपने पास में क्या है elements है अलग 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 तरह कि यह अपने पास को तीनों स्टेट में मिल जाएंगे लिक्विड स्टेट में मिल जाएंगे और solid स्टेट में भी मिल जाएंगे अब जड़ा देखते हैं क ये मिलके अलग-अलग चीज़े कैसे बना रहे थे यह सारा काम इन्हों ने कर लिया था अपने दोनों husband wife ने ये सारा काम कर लिया था इनकी तो बस ये जो अलग-अलग gases थे जैसे hydrogen gas ये oxygen gas, ये bromine, ये mercury ये तोड़ पाने में success नहीं मिल रही थे इनको ये तोड़ने में section नहीं थे otherwise इनके साथ तो खूब छेड़ चाड़ की थी तो वो सब क्या थी? जरौब उनको भी समझते हैं तो इन्होंने क्या किया? hydrogen और oxygen इन दोनों को जब मिलाया मिलाया कैसे? जैसे एक पर ये देख लेते हैं इनक पर ये definition से हो समझना competitively आसान हो जाएगा in certain conditions of pressure and temperature pressure and temperature की कुछ conditions के अंदर elements will react and form new substance जो अपने पास elements है elements क्या? ये जो इन्होंने बताया थे कि elements होते हैं, बात कर सुगे ना? elements सुरी दिर पहले कि ये जो elements होते हैं, ये क्या करते हैं? react करते हैं या एक दूसरे से combine करते है certain pressure and temperature के condition में और वो combine करके new substance form करते हैं new substance मतलब एक नहीं ही चीज़ बना लेते हैं with new properties मतलब उसकी जो properties होती हैं वो अलग होती है ऐसे चीज़ों को अपन क्या कहते हैं? compound कहते हैं ठीक है? compounds कहते हैं उन्हें अच्छा अब देखते हैं एक बार example तो समझते हैं इस इसको यह definition ते एक बार अपने देख लिए पर example तो समझते हैं फिर definition को वापस देखेंगे एक बार अच्छा एक बार बताओ जो अपने पास पानी है यह काई से बनावा था hydrogen plus oxygen से मिलके पानी बनावा था भी थोड़ देर पहले अपने देखा था कि अगर इनको chemical ही तोड़ दें अपन पानी को तो अपने पास में क्या क्या बसता hydrogen and oxygen तो बचा लोग यहां ध्यान देना थोड़ा सा जो hydrogen और oxygen को अगर अपन मिलते हैं जब पानी को तोड़ रहे हैं तब अपने पास hydrogen और oxygen आ रहा है और hydrogen और oxygen को अगर अपन मिलते हैं तो इन दोनों को मिलाने पे अपने पास मिलता है पानी अब एक बात बताओ मेर को अब अगर इनकी अपन properties की बात करें physical properties की बात करें पानी को किस काम में लेता हो प्यास भूजाने के लिए नहाने के लिए या पेडों के अंदर भी अपने ज़ड़ों के अंदर सीचेना होता है उसके बाद में इधर अपने पास में दो गैसे है hydrogen gas directly अपने पास हाई्डोजन कोई काम नहीं आती है मतब़ necesिंट में अबार लिए लगी अविलेबल है हाई्डोजन बहुत अच्छे कास है मांट में लेकिन डियरेक्टली ना अगर मुश्किल से इतना सा मतलब तीन चार एमल भी तुम अंदर ले लो तो मेभी तुम्हारा पेट हटाना पड़े पूरा खराब हो जाएगा तुम्हारा पेट कभी जिंदिगे में पर खाना नहीं खा सकते है लेकविड पर जिंदा रहो नहीं तो जो हाइड्रोजन है और अगर बाइचांस खतम हो जाए तो अपन क्या करें पांस में एक भगवाना रख दें उसके अंदर पानी को उबा ले पानी जब गैसे स्टेट में करनवर्ट हो जा तो उससे सांस ले लो किया तुम ले लो कि नहीं ले सकते अपने को सांस आयेगा ही नहीं दम गुट जाए है बहुत चाहिए कर नहीं चाहिए कोई भी कंबशन में और दूसरे ही अगर बात करें पानी की ये क्या काम आते हैं आग बुजाने की टेंप्रेटर अपना जोगे 25 डिगरी के अप्रोक्सिमेटली स्टेंडर्ड माना जाता है 25 टो 27 डिगरी सेंट्रिड के असपास वहां पर अपनी ऑक्सिजन तो कैसी है गैस की फॉम में अभी और अब अपने बात करें पानी की अपने अगर बात करें यहां पर तो यह देखो पाने अपने पास कि स्टेट में, लिक्विड स्टेट में, रूम टेंपरेचर पे है की नहीं, अच्छा, तो इनकी प्रोपेटी समझ में आ गया होगा, कम्प्लीटली अलग-अलग है, अच्छा, ये एक्जामपल भी तुम प्रैक्टिकल डे टूडे लाइफ में उफ्जोर अब ये आईरन उक्साइड क्या होता है, अच्छा, लोहा जंग खा जाता है, देखा है, जंग लग जाती है लोहे के, जो ब्राउन ब्राउन गोल्डन सा कलर आता है, वो होता क्या है, वो बेटा आईरन उक्साइड होता है, अब देखो आपने हवा के अंदर क्या बोलता ह oxygen present है और यहां पर अपने पास में क्या बोलते है आईरन के जो रोड है वो है और हलका फुल का पानी भी इसमें contribute करता है जो आगे देखेंगे अपन कैसे तो यह सब यह पानी तो क्यों help करता है इनकी पानी कुद गई नहीं लगता तो वो क्या होता है oxygen और iron मिलके iron oxide बना लेत हैं तो एक बात बताओ लोहे की देखा मजबूति लोहे को तुम यह चिल सकते हो क्या उपर से हां चिल सकते हो नहीं चिला जा सकता अंगूल यह अपने जो नाखुन हो चिल जाएंगे पर लोया नहीं चिलेगा दूसरी तरफ बात करें जंग जो iron oxide रहती उपर तुम कुछ भी लेकर यह इवन हाथ से भी टाइट ड्रब कर दोगे ना उसे तो जड़ने लग जाती है नीचे अना इनकी प्रोपर्टीज में कितना चेंज जागा है लोहा एक तरफ इतना मजबूत जिसकी कोई मतब मिशाल दी जाती है मजबूती की और दूसरे आपके अपने पास मे यू रगड़ते ही गिर रहा है उससे जंग लगने से अपने दर्वाजे वगरा खराब भी तो हो जाते हैं होता नहीं हो ता बार चोड़ देते हैं तब अच्छा अब यहां देखो ओक्सिजन दोनों में सेम है चेंज किया कि अपने आईरन और इधर था हाइड्रोजन और अगर अपन ऑक्सिजन के साथ में मर्क्यूरी को रियक्ट करवा देते हैं अगर अपने पास में मर्क्यूरी को अक्साइड बनता है क्या बनता है मर्क्यूरी को अक्साइड यह पता है मतलब औरेंज सा सबस्टन्स होता है और इवन यह तो जहरीला होता है सर अगर अपन ग तरब सेम अपन बदल क्या रहे हैं एक जिगा हाइटोजन ले लिए एक जिगा आइडन ले लिए एक जिगा मर्कुरी ले लिए और जो चीजे बन रही है इनका भी क्या बोलते हैं जो प्रोपर्टीज वो completely different about his definition बे वापस in certain conditions कुछ conditions ऐसा थोड़ना यह हमेसे रियक्ट के लेंगे कुछ conditions में ही होती यह reaction in certain conditions of pressure and temperature तेंपडिचर माँने कितनी गर्मी है कितनी सर्दी है और pressure मतलब कितना दवा रखा किसी चीज़ को पनने तो in certain conditions of pressure and temperature क्या होता है elements will react यह जो elements है यह element यह क्या करेंगे react करेंगे and form new substances और यह react करके बनाएंगे new substances और इन new substances की properties क्या होती और यह जो new substances बनते हैं कुछ नई properties होती है जो new substance बनते हैं with new properties कुछ नई properties के साथ में इन्हें अपन कह देते हैं compounds ठीक है इताद I hope समझ में आगया होगा अब ज़रा आगे देखते हैं यहां देखो amount of elements was exactly equal as much as used to form compounds बेटा अपन पहले भी बात कर चुके हैं इस बारे में अब भी थोड़े देर पहले बात कीती है अपने कि अगर अपन थोड़ी सी hydrogen ले या थोड़ी सी वोड़ी सी कुछ नहीं होता अपन यू मान लीजिए एक ग्राम तो ले या दो ग्राम तो ले हाइड्रोजन दो ग्राम तो ले अपन हाइड्रोजन हाना और उसके साथ साथ में oxygen कित्ती ले 16 ग्राम oxygen ले तो अपने पास में 18 ग्राम पानी बनता है 18 gram पानी बनता है, अगर अपन 2 gram hydrogen ले और 16 gram oxygen ले तो अपने पास में 18 gram पानी बनता है, क्या बनता है, 18 grams पानी अपने को मिलता है जब 2 gram hydrogen और 16 gram oxygen एक दूसरे से react करते हैं, chemical हाँ अब अगर मैं इस 18 ग्रैम पानी को तोड़ू आना तोड़ने के भी तरीग है अपने पास में तो मुझे वापस 2 ग्राम तो हाइडरोजन मिलेगी और 16 ग्रामी ओक्षिजन मिलेगा ये उपर नीचे नहीं होंगे कभी भी समझ रहे हो? समकागी नहीं जमका? अच्छा इसके साथ साथ में बेटा जी कुछ एक चीज हो रहे है जो अपन हलका से एक बार देखते हैं फिर लिखके अच्छे से फिर समझेंगा अच्छा सुनो देखो बेटा अपने पास में क्या होता है? जैसे अपने हाइड्रोजन और ओक्षिजन को रियक्ट करवाया अपने दो ग्राम हाइड्रोजन को 16 ग्राम पानी से रियक्ट करवाया तो अपने पास में 18 ग्राम क्या मिल गया? पानी मिल गया अपने को लेकिन वहीं पे अगर मैं जबरदस्ती करता और 2 ग्राम हाइडरोजन को बोलता 2 ग्राम हाइडरोजन को मैं बोलता कि तेर को तो मुझे नहीं पता 32 ग्राम के 32 ग्राम ओक्सिजन के साथ में रियक्ट करना है अगर मैं 2 ग्राम हाइडरोजन को बोलता कि तुझे 32 ग्राम oxygen के साथ react करना है 18 के साथ नहीं करने दूँगा 16 के साथ नहीं करने दूँगा 32 के साथ में तरको डियेट करना है तो बेटा इस बार ये जो बनाएंगे वो चीज होगी hydrogen per oxide क्या होगी hydrogen per oxide मतलब खुल मिलाके एक ऐसी चीज बनेगी जो पानी नहीं है मतलब अगर अपने को पानी बनाना है हमेशा तो अपने क्या करना पड़ेगा 2 ग्राम hydrogen ले रहे हैं तो 16 ग्राम oxygen लेनी पड़ेगी आगर मालोब hydrogen डबल कर दे हाइडरोजन 4 ग्राम कर दे तब अपने को oxygen भी डबल करनी पड़ेगी 16 से 32 पे जाना पड़ेगा समझ रहे हो मतलब अगर अपन को पानी बनाना है तो जो 2 ग्राम अपने पास में hydrogen है यह हमेशा 16 ग्राम oxygen के साथ में ही रियक्ट करेगा अगर तुम्हें जादा चीए तो तुम क्या करो पानी को भी डबल करो स्वेशा पानी को डबल कर दोगे तो कितना हो जाएगा hydrogen चार ग्राम और वहीं पर अगर अब तुम्हें हाइडोजन को डबल कर दिया तो अब तुम्हें oxygen को भी डबल करना पड़ेगा क्यों क्यों क्योंकि देखो यह दो ग्राम hydrogen 16 ग्राम के साथ कर लेगा और additional 2 ग्राम hydrogen दिया वो भी अगले 16 ग्राम हाइडोजन के साथ में रियक्ट करेगा और वो मिलके पानी ही बनाएंगे इस बार कितना बन जाएगा चार ग्राम प्लस 32 ग्राम चार फूर ग्रैम प्लस 32 ग्रैम यह अपने को कुल मिला के देंगे 36 ग्रैम ओफ वोटर अना अब अगर मान के चल अगर लें तो उसके लिए अपने को 48 ग्रैम मतलब तीन गुना अपने को और पानी बनाने के लिए लेकिन अगर मानलो अपन गडबड कर देंगे अपन कहें दो ग्राम को 32 ग्राम और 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 यह अपन तो जबर्दस्ति है इनके साथ बिचारों के साथ हाइड्रोजन और औ अब यह हाइड्रोजन परोकसाइड क्या होता है बेटा हाइड्रोजन परोकसाइड तुम्हें पता है ब्लीचिंग जो अपनी मम्मी लोग ब्लीच बगरा करवाती है वो ब्लीचिंग में हाइड्रोजन परोकसाइड इस्तमाल होता है कहीं ना कहीं हाइड्रोजन में दुबा के बाहर निकालता हूं तो शपीद हो आपसे का सारा कलर छूप गायब समझ रहे हो और उसको पी नहीं सकते है अपन बहुत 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 नुकसान डायक है इवन इट कन लीट तो अगर उसे पी लिए तो आना तो देखो एक बार जब अपन इतने हाइडोजन के साथ में इतनी हाइडोजन मिला रहा है तब तो मिल रहा है पानी लेकिन अगर अगर अपन इतने हाइडोजन के साथ में इतना उक्सिजन मिला दे तो अपने को मिल रही है कोई और चीज तो उन्होंने यह चीज नोटिस करी थी कि अपने को पानी बनाना है न तो अपने को particular amount of hydrogen लेना पड़ेगा उसको particular amount of oxygen के साथ में react करवाना पड़ेगा तब ही जाके अपने को पानी मिलेगा अगर अपने किसी की quantity उपर नीचे कर दी तो अपने को पानी ना मिल करके कुछ और मिलेगा हाना अच्छा कोई ना कंफ्यूज ना हो अपन जॉन डाल्टन के बारे में पढ़ते हैं तब इस इसको अच्छे से समझते हैं सकते हैं कि त्योरी अपने स्लेवर्स का पार्ट है जो कि अपन थोड़ी दिर बात देखेंगे मतब नेक्स लेक्ट्चर में उससे पहले अपन थोड़ा सा एक बार समझे लेते हैं कि वह इस कॉंक्लूजन तक पहुंचे कैसे कि हां यह जो एलिमेंट्स हैं यह भी पर्टिक्लर एकम से बने में ऐसा नहीं कि इन्हें तुम जितना वर्जे उतना छोटा कर दो इनकी भी एक लिमिट है तो यह एक्जामपल अपन देखते आ रहे हैं एक बार हलका सा जल्दी से देखत हैं जब अपन 2 gram hydrogen लेते हैं और उसे 16 gram oxygen के साथ में react करवातने हैं in such scenario we get 18 gram hydrogen but at the same time if we force 2 gram of hydrogen to react with 32 gram of oxygen we get 34 gram of hydrogen per oxide this time we haven't got water it was something different कुछ अलग ही अपने को मिला और बेटा इनकी जो properties थी वो भी completely अलग थी हाना तो चलो ठीक है एक उन्होंने देखा यह चीज तो ठीक है इतना click neon के दिमाग में उन्होंने क्या किया फिर एक और example देखा हाना इस बार उन्होंने क्या क्या nitrogen लिया nitrogen मतलब एन ना यह nitrogen का symbol होता है बेटा वैसे तो 8 class में देखा होगा अलकाफल का आप लोगोंने और जो oxygen है उसका symbol होता है O हाना उसे O से represent करते है अपने तो जब इन दोनों को react करवाया उन्होंने तो यह अलग-अलग चीज़े बनी उनके पास में जब उन्होंने एक ग्राम nitrogen को react करवाया 0.571 ग्राम oxygen से हाना यह जो इधर वेट लिखाओ वेटा हो nitrogen ह हर बार अपने nitrogen एक ग्राम ही लिए लेकिन oxygen क्या अलग-अलग quantity में ली गई उन्होंने देखा जब अपने oxygen ली 0.571 ग्राम तो अपने पास कुछ बना उसके बाद में अपने लिया 1.14 ग्राम oxygen तब अपने पास में कुछ बना उसके बाद में अपने लिया 2.28 ग्राम oxygen किसक इट शिक्स ग्राम उक्षिजन लेकि देखी तब इनके पास कुछ बना अच्छा इनके बीच का कुछ ले रहे थे ना तो ऐसा निया कुछ और चीज बन रही थे कुछ यह बन रहा था कुछ बना था बदब बिला कि अपने इतना काम की नहीं हो चीज यह एक अगर अपने को स्टोर पे जा और घर के लिये तोड़ा सा सामान आमान लेकिया तो वहला ममी सामान तो कि हां तेरी बुhouा मोसी वग़रा फूपा जी वगरा आयो रहा है काम कर जाकि उनस सब चाहें के लिए चीज घा रही तो भेद्वा करो पांच balm में मु पैक करवाना है तो ल 약रा-थाल करो तो उसने सोच क्यों न सब लिए बराबर ले लेता है तो उसने क्या किया सभी के लिए क्या किलोग्राम का चाइका पैकिट इसके अंदर डिल वा लिए ज्यादर फार्शली टेची नहीं लगती नशीनी में कर लेंगे उपरनी से जो भी करेंगे एके किलेव उसने क्या करती गरा जब के लिडे लिया तो बोलता कि कम से एक एक 0.5 लेना पड़ में तुर और फैकिट में थी मेरे पास जो भी है तो और फैकिट में खो Boom हुआ निया आपको चाहिए तो बुरा पैकिट लो मैं खुले नि देंगा तो बोलो ठीक है इसको तो 1.5 kg डालो इसमें तो 1.5 kg डाली अब बात आई मतलब जो थोड़ा यह कम पसंद रिस्चेदार था यह थोड़ा ज्यादा पसंद था उसे रिस्चेदार तो इसमें चीनी ले लो या 3 kg ले लो इनके बीच का आपको कुछ नहीं मिलने वाला तो उसने क्या किया चल ठीक है बाई एक काम कर 3 kg डाल दे उसने डाल दिया फिर अगले के लिए बोला इसमें किता डालो तो बोला कि इसमें 4 kg कर दे बोला सर 4 kg बता तो रहो आपको नहीं हो पायागा तो क्यों वापस वोई बात कि सर मेरे पास तो 1.5 kg के multiple ही है केवल 4 kg कैसे डालू मैं या तो 1.5 kg आएगा या 3 kg आएगा या 4.5 kg आएगा वह एक पैकिट लोगे आप तो 1.5 kg आप दो पैकिट लोगे तो आपके पास 3 kg हो जाएगी आप 1.5 kg प्लस 1.5 kg प्लस 1.5 kg प्लस 1.5 kg त इतनी ले लो तो चलो ठीक मजबूरी का ना मात्मा का निदी डालो तो यहां आगे अपने पास 4.5 kg इसके बाद में उन्होंने क्या किया आगे 4.5 kg लेने के बाद में कि यह मुझे थोड़ा ज्यादा पसंद दो तो इसके लिए यह मासी जीती तो इसके लिए सबसे करते हैं इसमें तो डेड़े किलो डाल दिया इसमें 2 पैकेट डाल दिया तो तीन किलो विए तेरी यह तो कमाल बात हो की तो बोलता है कि सर एक बात समझो आप तो बहुँ है क्या आप जैसे मेरको यहाँ पे एक किलो फिक्स चीनी के लिए यहाँ पे इन सब चीजों को अलग-अलग बनाने के लिए इन सभी बैक्स को अलग-अलग बनाने के लिए आपने यहाँ डेड़ किलो चीनी डाली और यहाँ पे आपने चीनी डाली 3 kg यहां 3 kg चीनिया आपने डाली तो बोला इससे क्या हुआ अरे सर बात समझो आपने 1.5 kg का integral multiple डाला है 1.5 multiplied by 2 3 kg 1.5 multiplied by 3 4.5 kg 1.5 multiplied by 4 6 kg same कहनी atoms के साथ है दुकान वाला बोलते है atoms के साथ तो बोलते अरे सर समझो उसको फिर यह example दिखाया उसने कि देखो सर बात मैंने यहां पे क्या कर दी चाई कर दी fix चाई fix करके जैसे जैसे मैंने यहां पे चीनी बदली मेरे पास जो product आए वो अलग अलग आए तो बोला कि हाँ ठीक है तो उससे में मैं क्या करूँ अलग तो समझो सर बात को तो बोलता है कैसे समझो क्या कहना चाहरे हो कि सर यहां पर भी देखो इस hydrogen के साथ में मैंने 16 ग्राम oxygen दी पहले तब तो इसने कुछ बना लिया एक bag बनके अपना तयार हो गया इसके बाद मैंने क्या किया दो ग्राम hydrogen वापस ली और उसको मैंने चाहा कि 20 ग्राम मैं दे दू oxygen तो वो तो रूट के बैट गया उसने कोई नई चीज नहीं बना लिया कुछ इसमें से बना लिया तो उसने बोला मतलब कहना क्या चाहरे हो आप कि सर देखो जैसे आपने यहां पर ग्राम चाही फिक्स करी एके ग्राम चाही के साथ में पहले इतनी ग्राम चीनी फिर इतनी ग्राम फिर इतनी ग्राम फिर इतनी ग्राम और हर बार प्रड़क्ट अलग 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 आपके देखो चार बैक्स चार अलग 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 प्रड़क्ट चाहे का आप सोरी चीनी का आपने डाला एक पैकेट अना इसके बाद में आपने चीनी का पैकेट जैसे ही डबल किया तो देखो है आप पे यह बन गी यह कुछ और प्रडक्ट करी तो इसने कुछ यह बना लिया कुछ यह बना लिया लेकिन नई चीज नहीं बनाई मतलब कि जैसे ही मैंने एक ग्राम नाइट्रोजन के लिए ऑक्सिजन थोड़ी ज्यादा सप्लाई कर दी चार गुना सप्लाई कर दिया जो मिनिममम कुछ बनाने के लिए उसका तो यहां पर कुछ और बन गया तो कुछ समझ पा रहे हो बटा देखो जोन डल्टन के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ यह सिर्फ ऐसे मैंने एक एग्जांपल ले लिए थोड़ा समझाने के लिए तो बटा देखो बात समझो जैसे यहां अपने पास में जो चाय पत्ती थी उसके साथ में चीनी की अलग-अलग quantities लेनी पड़ी अपने को क्यों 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 कि इसके पास में डेड़ किलो के अलावा पॉसिबल नहीं था एक minimum amount के अंदर ही वो दे रहा था तो यहां भी ऐसा क्यों हो रहा है कि बार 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 यह इसका multiple आ रहा है तो समझ पा रहे हो कुछ इसका भी एक minimum amount fix हो गया ऐसे नहीं था अपने को जितनी चीनी चीए थी उत्ती मिल रही थी तो इसी प्रकार से जो अपने पास में इसी same way में इस same methodology के साथ में अगर सोचने के कोशिस करे है अपन थोड़ी सी तो यहां पर ऐसा क्यों हो रहा है क्य लिए अपने को इसका double लेना पड़ेगा अपने इतना नहीं लिया तो कुछ और बनाने के लिए इसका double लेना पड़ेगा कुछ और बनाने के लिए डबल लिया यहां पर अपने चार गुना लिया और यहां पर अपने पांच गुना लिया तब जाके अपने पास में अलग तो ये product बनाने के लिए अपने को oxygen की इतनी जरत पड़ी, ये product बनाने के लिए अपने को oxygen की इतनी जरत पड़ी, ये product बनाने के लिए अपने को oxygen की इतनी जरत पड़ी, ये product बनाने के लिए इतनी oxygen की जरत पड़ी, और इन्होंने एक pattern देखा यहाँ पर, कि इसका अगर मैं double तो मिर पास यह आ रहा है मतलब कि ए गर मुझे यह products बनाना है तो इसमें जतनी उक्सिजन ली थी उसका डवल अक्जजन यहा लेना पड़ेगा है और घर से остinä स मिनिमुम ऑजए सीन था इस से चार गूना मेर को लेनी इसे क्या चीज समझ में आते हैं कि अपने पास में freedom नहीं है कि अपन जितना चाहे उतना ही निकाले अपन bound है एक certain amount लेने के लिए समझे कुछ तो यहां से जाके उन्होंने फिर atom को prove किया और भी कुछ है बेटा आगे तो लेकिन उसके लिए अपने को कुछ और चीजों का knowledge होना चाहिए दो तीन chapters का तो वो अपन आगे देखेंगे जब इसे देखा कैसे गया atom का exactly मतब देखा नहीं मतब उसकी image कैसे बना है